Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. मैं अभिलाषा शर्मा आपके अपने चैनल अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम दूध से एक बहुत ही ज़बरदस्त मिठाई बनाने जा रहे हैं। अगर ये मिठाई आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप अपने चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करके बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। रक्षाबंधन का त्यौहार आने वाला है और इस त्यौहार पर हम घर पे बनी हुई मिठाई ही अपने भाइयों के लिए बनाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स, हम तैयारी करते हैं कलाकंद बनाने की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कलाकंद बनाने के लिए हमने क्या किया है कि एक लोहे की कढ़ाई ली है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई अवेलेबल हो तो आप कलाकंद उसी में ही बनाएँ, नहीं तो आप सिल्वर की या नॉन स्टिक भी ले सकते हैं, पर प्रायोरिटी लोहे की कढ़ाई की रहेगी। वरना आप, अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं हो तो आप कोई भी भारी बॉटम की, हैवी बॉटम की कढ़ाई ले लें। हल्के बॉटम की आप कढ़ाई नहीं लें क्योंकि उसमें दूध के चिपकने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। अभी तक मैंने गैस को ऑन नहीं किया है। तो हम क्या करेंगे कि इस कढ़ाई में चारों ओर थोड़ा सा घी लगा लेंगे जिससे कि दूध चिपकेगा नहीं। घी से हम पूरी कढ़ाई को कोट कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने दो लीटर फुल फीट दूध लिया है। तो आप जब भी कलाकंद बनाएं फुल फीट दूध का ही यूज़ करें, बहुत ही अच्छा कलाकंद बनेगा। और आप इस बात का ध्यान रखिए कि अभी तक हमने गैस ऑन नहीं की है। अगर आप पहले से ही कढ़ाई रख के गैस ऑन कर देंगे तो कढ़ाई गर्म हो जाएगी और आप एकदम से उसमें दूध डालेंगे तो कलाकंद आपका बिगड़ सकता है। इसलिए आप गैस ऑन नहीं करें पहले। गैस की फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है और अब हमें क्या करना है कि दूध में एक अच्छा सा उबाल लेंगे। तो देखिए 10 मिनट मैंने इसे गर्म किया था, फुल फ्लेम पे दूध गर्म हो रहा था और दूध में अब बहुत अच्छी उबाली आ गई है। तो ये आप देख सक रहे हैं कि यहाँ पर दूध बहुत अच्छे से उबल रहा है। तो अब इस स्टेज पे आके हमें क्या करना है कि हमने यहाँ पर फिटकरी ली है। फिटकरी आपको कोई भी किराने के स्टोर पर आराम से मिल सकती है। तो हमें अभी क्या करना है कि फिटकरी को हमें बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, हमें इसके बिल्कुल छोटे-छोटे से क्रिस्टल बनाने हैं। तो आप देख सक रहे हैं ना, मैं आपको पास से और दिखा रही हूँ कि फिटकरी को मैंने यहाँ पे बिल्कुल पाउडर नहीं किया है, इसके छोटे-छोटे पीसेस किए हैं और बिल्कुल थोड़ी सी लगभग वन फोर्थ चम्मच से भी कम फिटकरी हम इस दूध में डालेंगे। फिटकरी डालने से क्या होगा कि इस कलाकंद में रेशो बनेंगे, वो बहुत ही अच्छे होंगे और जिस तरीके की हमारी फिटकरी में क्रिस्टल होंगे उसी तरीके के रेशे दूध में बनेंगे।
तो हम फिटकरी डालेंगे और कुछ देर के बाद जब हमें लगे कि फिटकरी से थोड़े रेशे कम बन रहे हैं तो हमें, हम इसमें ज़रा सी फिटकरी और मिला देंगे, वरना ये चुटकी भर फिटकरी जो होती है वो ही रेशे बनाने के लिए काफ़ी रहती है दो किलो दूध के हिसाब से। तो हम इसे कंटिन्यू चलाएँगे। फिटकरी डालने के बाद में हमें दूध को छोड़ना नहीं है, हमें लगातार इसे चलाते रहना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कुछ कुछ रेशे बन के तैयार हो गए हैं। हमारे चम्मच से आप देख सक रहे हैं कि कुछ कुछ रेशे लग रहे हैं। तो हम इसे और उबाली आने देंगे। कलाकंद बनाते समय आप दूध में फिटकरी सही समय पर ही मिलाएँ और बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं मिलाएँ, क्योंकि ज़्यादा मिला देंगे आपके दूध का पनीर बन जाएगा। इसलिए बहुत ही कम क्वांटिटी में आप फिटकरी मिलाएँ। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम कि इसे उबलते हुए दो मिनट हो गई है और रेशे काफ़ी कम बने हैं। तो हम थोड़ी सी फिटकरी और डाल देंगे। इतनी सी फिटकरी और ले रही हूँ मैं, ये हम और डाल देंगे और दूध को बराबर चलाएँगे और दूध को हम गाढ़ा होने तक उबालते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दूध काफ़ी अच्छी तरीके से उबल रहा है और मैं इसे कंटिन्यू चलाए जा रही हूँ। मैं यहाँ पर आपको एक स्टेज दिखाना चाहती हूँ कि आप फिटकरी डालें, उसके बाद में आप इस तरीके से आपको मैं और करीब से दिखा रही हूँ कि ये जो साइड में दूध के ऊपर आपको ये रेशे से नज़र आ रहे हैं ना, ये देखिए, ये इस तरीके से रेशे, इस तरीके का हमारा दूध रहना चाहिए। तो अब हमें क्या करना है कि ये काम बिल्कुल फुल फ्लेम पे ही करना है और हम इसे बिल्कुल चलाते रहेंगे, बिल्कुल भी हम इसे नहीं छोड़ेंगे क्योंकि थोड़े चिपकने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे रेशे बन रहे हैं। इस मिठाई को बनाने में मेज़रमेंट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। मेज़रमेंट आपका परफेक्ट रहेगा तो आपका कलाकंद बहुत अच्छा बनेगा। तो देखिए यहाँ पर दूध कितना ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है। कि दूध काफ़ी अच्छा गाढ़ा हो गया है और आप रेशे भी देख रहे हैं ना कि कितने अच्छे बन रहे हैं। यह रेसिपी हमने हलवाइयों से ही सीखी है। बिल्कुल हम हलवाई स्टाइल का कलाकंद बनाने जा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा दो किलो दूध उबल उबल करके लगभग आधा किलो दूध रह गया है और ये देखिए काफ़ी अच्छे रेशे हैं। तो अब इस स्टेज पर आकर के हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पर एक कटोरी लगभग 100 ग्राम चीनी ली है। हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसे मिक्स करेंगे। और चीनी डालने के बाद में हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है।
अगर हम छोड़ देंगे तो ये हमारी जो मलाई है, ये जो हमारा छेना है, वो कढ़ाई से चिपक सकता है। तो हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसे अच्छा गाढ़ा होने देंगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देखेंगे कि चीनी डालने के बाद में चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया है। तो आपको ये लगेगा कि थोड़ा लिक्विड हो गया है तो आप बिल्कुल भी नहीं घबराएँ और इसे कंटिन्यू चलाते रहें। और जब ये अच्छा चीनी का पानी जो है वो सारा एवोपरेट हो जाए, उसके बाद में हम फ्लेम को बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, चीनी डालने के बाद में खूब ज़्यादा ये लिक्विड हो गया था, चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया था। तो हमने बराबर गैस पर इसे चलाते हुए इसका सारा पानी सुखा दिया है। और चीनी डालने के बाद में जो झाग से बनते हैं तो हम उन झाग को ख़त्म होने तक इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। और अब आप देख सक रहे हैं कि यहाँ पर झाग बिल्कुल ख़त्म हो गया है तो इस स्टेज पर आकर के हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे दो मिनट तक इसी तरीके से चलाते रहेंगे, जब तक कि यह हल्का सा ठंडा नहीं हो जाए। इतनी शुद्ध मिठाई है ये कि आपको बाज़ार में कहीं भी नहीं मिलेगी और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। आप इसे एक तरफ़ गैस पर रख दीजिए और दूसरी साइड में आप अपना काम करते रहिएगा। ये धीरे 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 खुद ही बन जाएगी। बीच में आप कढ़ाई के नहीं छोड़ें, नहीं तो कढ़ाई अभी गर्म है तो ये कढ़ाई से लग सकता है और हमारा कलाकंद खराब भी हो सकता है। हल्का सा ये ठंडा हो जाए, इसके बाद में हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। कलाकंद ठंडा हो रहा है, जब तक हम क्या करेंगे कि हमने एक यहाँ पर कोई भी ट्रे ली है, आप कोई भी प्लेट ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे केक टिन लिया है, हम इसको घी से थोड़ा सा ग्रीस कर देंगे। हमने पूरी ट्रे को घी से थोड़ी सी ग्रीस कर दी है और अब एक बटर पेपर पे लगा देंगे। बटर पेपर पर भी हम थोड़ा सा घी से ग्रीस कर देंगे। थोड़ा सा हाथ से टच करके देखेंगे कि कलाकंद ठंडा हो गया है। तो अब हम इस कलाकंद को इस ट्रे में निकाल लेंगे। अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से पूरे कलाकंद को हम ट्रे में ले लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरे कलाकंद को इस ट्रे में ले लिया है। ये ट्रे काफ़ी ऊँची है। आप चाहे थोड़ी, अगर आप थोड़ी छोटी बर्फ़ी जमाना चाहो तो आप इसे पूरी ट्रे में फैला सकते हो। अगर आप थोड़ी मोटी कलाकंद की बर्फ़ी जमाना चाहते हो तो आप थोड़ी सी इसे इस तरीके से सेट कर लें। अगर आपको यहाँ पर पसंद हो तो आप इलायची का फ्लेवर डाल लीजिए। मैं यहाँ पर इलायची का फ्लेवर डाल रही हूँ। और अगर आप पसंद करते हो तो हल्का सा पिस्ता से आप इसे डेकोरेट कर सकते हो।
हल्का सा आप इसको इस तरीके से प्रेस कर दें, जिससे कि ये पिस्ता इसके साथ ही जम जाए। तो हम इसको पाँच मिनट के लिए हल्का सा ठंडा होने देते हैं। पाँच मिनट के बाद में हम इसकी भी काटेंगे। कि फ्रेंड्स, कलाकंद ठंडा हो गया है। ये देखिए, काफ़ी ठंडा हो गया है। तो अब हम इसके पीसेस कर लेते हैं। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मोइस्ट कलाकंद बना है। तो हम आपको एक कलाकंद का पीस निकाल के बताते हैं। वाव, देखिए फ्रेंड्स, कितना आलीशान, कितना परफेक्ट कलाकंद बना है। देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा ज़्यादा टेम्पटिंग, माउथ वाटरिंग मिठाई लग रही है। आप चाहो तो इसे चम्मच से भी खा सकते हो। ये देखिए, आप इसे चम्मच से भी इस तरीके से खा सकते हो। बहुत ही यमी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक और शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.